शालोम। हमें सिर्फ बरे की शादी में शरीक नहीं होना, बल्कि अपने बादशाहों के बादशाह की पूरी खुशी में शामिल होना है। मत्ती रसूल की तहरीर का 22वां बाब यीशु की आजमाइशों से भरा हुआ है, जिसमें फरीसी, हेरोदी और सदूकी यीशु से सवाल पूछते हुए नजर आते हैं। लेकिन सवालों का ये सिलसिला एक तमसील से शुरू होता है, जिसमें खुदावंद आसमान की बादशाही को एक ऐसी शादी से ताबीर करते हैं जिसमें बादशाह तमाम बुलाए हुओं को वक्त पर बुलाता है, पर वो कोई ना कोई उज्र करके शादी की तैयार दावत में नहीं आते। लेकिन चूंकि शादी की दावत अब तैयार है लेकिन बुलाए हुए मौजूद नहीं, लिहाजा बादशाह अपने खादमों को कहता है कि बाहर आम लोगों में जाओ और वहां से हर खास व आम को शादी की दावत में ले आओ। यूं वो शादी की दावत मेहमानों से भर जाती है। लेकिन जब बादशाह मेहमानों को देखने आता है तो वहां एक शख्स शादी के कपड़ों में नहीं देखता, तो बादशाह उससे शादी की पोशाक ना पहनने की वजह दरियाफ्त करता है, लेकिन वो जवाब नहीं देता। फिर बादशाह गज़बनाक होता है और उसे वहां फेंकवा देता है जहां रोना और दांतों का पीसना है। इस तमसील के बाद यीशु की कोई गलती पकड़ने की खातिर फरीसी हेरोदी फिरके के साथ मिलकर यीशु से जज़िए के बारे में सवाल करते हैं। उसी दिन सदूकी भी आते हैं और यीशु से क़यामत और शादी के बारे में एक सवाल करते हैं। असल में उनका इरादा क़यामत को ठट्ठों में उड़ाना होता है, लेकिन यीशु उन्हें ये मौका नहीं देते। फिर फरीसी दोबारा यीशु को आजमाने आते हैं और इस बार शरीयत में सबसे बड़े हुक्म को जानने के बारे में यीशु से सवाल करते हैं और यीशु उन्हें इसका जवाब देते हैं। और साथ में जब फरीसी काफ़ी ज़्यादा जमा हो जाते हैं तो वहाँ यीशु मसीहा के बारे में सवाल करते हैं कि मसीहा किसका बेटा है। ये सवाल इस बात का अपने अंदर नतीजा समेटे हुए है। कैसे, आइए देखते हैं।
Welcome friends to my channel. Please subscribe my channel, hit the bell icon and don't forget to like and share my video with your friends. Thank you.
नाज़रीन गिरामी, इस बात के शुरू में जैसा आपने तमसील में देखा कि एक बादशाह शादी की दावत रखता है और बुलाए हुओं को बुलाता है। अजीज़ों, इस पूरी तमसील में आपने शादी का तज़किरा तो पाया, लेकिन शादी किसकी है वो आपने नहीं पाया होगा। अब बादशाह अपनी शादी तो करवा नहीं रहा। अजीज़ों, याद रखिए, इस तमसील में जो बादशाह का बयान है वो खुदावंद खुदा है और जो शादी की तकरीब का तज़किरा में हमें मिलता है वो बरे की शादी है। यहूदियों में बादशाही तौर पर यह रीत मिलती है कि शादी की तकरीब के इनाकाद का लोगों में नकारा दो बार बजवाया जाता था। एक बार तब जब शादी का सबको बताना मकसद होता और दूसरी बार तब जब शादी का वक्त आन पहुंचे। यहूदियों में ये रस्म मिलती है कि शादी का लोगों को बताया जाए, लेकिन उसमें वक्त और जगह नहीं बताए जाते। लेकिन शादी की तैयारी मुकम्मल हो जाए तो जगह और वक्त का नकारा बजवा दिया जाता है। इस तमसील में भी ऐसे ही होता है। लोगों को शादी का पता तो था लेकिन वक्त का नहीं, इसलिए लोग अपने कारोबार और रोज़मर्रा के कामों में मसरूफ़ थे और जब वक्त आता है तो लोग उस शादी में शिरकत पर राज़ी नहीं होते। ये शादी क़यामत का दिन है जब बरा अपनी दुल्हन लेने आएगा और जो शादी के लायक नहीं ठहरे उन्हें अपने से हमेशा के लिए दूर कर देगा। आज सारी दुनिया जानती है कि यीशु ने आना है, लेकिन कब ये कोई नहीं जानता। यीशु ने कहा था कि मैं चोर की मानिंद आ जाऊंगा, यानी मेरे आने का कोई वक्त नहीं है, मैं किसी वक्त भी आ सकता हूँ। आज हमें हर पल तैयार रहने की ज़रूरत है और शादी की ज़ियाफ़त में शामिल होने के लिए अपने आप को तैयार करने की भी ज़रूरत है। ये तैयारी जिस्मानी और रूहानी दोनों तरह से होनी चाहिए। इसमें सिर्फ शादी में शरीक होने का लालच नहीं होना चाहिए, बल्कि अपनी खुशी से बादशाह की खुशी में शामिल होना है। उस आदमी की तरह नहीं जो शादी के कपड़े पहने बिना ही शादी की दावत के मज़े उड़ाना चाहता था। शादी के कपड़ों से मुराद वो दिली खुशी है जिसमें हमें बादशाह की खुशी को अपनी खुशी मानना है, क्योंकि हम तभी अच्छे से तैयार हो सकते हैं जब हम मेज़बान की खुशी को अपनी खुशी समझते हैं, वरना खुदा वो है जो दिलों के भेद जान लेता है। इस तमसील से आगे जितने भी वाक़यात हैं वो इसी तमसील की तशरीह हैं। मसलन यीशु से जब कैसर को जज़िया देने की बाबत पूछा जाता है तो यीशु कहते हैं कि दुनियावी माल से खुदा को कोई गरज नहीं, उसे तो तुम्हारा दिल चाहिए, तुम्हारी रूह और तुम्हारी खुशी चाहिए, वो सब खुदावंद को दे दो। और यही तमसील का हासिल भी है। फिर सदूकी क़यामत का मजाक उड़ाने की खातिर 7 शोहरों वाली औरत का क़यामत में मुकाम पूछते हैं। इससे उनकी मुराद ये थी कि क़यामत होनी ही नहीं, यानी जिस्मानी क़यामत ना होगी। क्योंकि सदूकी शरीयत की पहली 5 किताबों पर ईमान रखते थे, इसलिए यीशु ने भी उनको जवाब तोरा में से ही दिया। यीशु बयान करते हैं कि तुम लोग ना तो शरीयत को जानते हो और ना खुदा की कुदरत को। क़यामत में ब्याह शादी ना होगा, सब फरिश्तों की मानंद होंगे। यीशु का ये मतलब हरगिज़ ना था कि क़यामत में रिश्तों की पहचान ना होगी, क्योंकि अगर ऐसा है तो लूका 16वें बाब की इस अमीर आदमी की तमसील याद कीजिए जो आलम अरवाह में बुजुर्ग अब्राहम से मिन्नत करता है कि लाज़र को नीचे भेजे, क्योंकि अमीर आदमी के बाप के और 5 बेटे भी हैं। इसमें अमीर आदमी आलम अरवाह में रिश्तों की परवाह भी कर रहा है और उसे रिश्तों की पहचान भी है। लिहाजा क़यामत में रिश्तों की पहचान होगी, लेकिन दुनियावी जिस्मानी लज़्ज़तों का कोई वजूद ना होगा। हम फरिश्तों की मानिंद होंगे, क्योंकि फरिश्तों में जिनसी रिश्ते की कोई चाहत नहीं होती। यीशु इस जवाब से सदूकियों को फरिश्तों और क़यामत की हकीकत का यकीन दिला देते हैं। इस तरह यीशु खुदा की कुदरत को समझाते और कहते हैं कि खुदा मुर्दों का खुदा नहीं बल्कि जिंदों का है, क्योंकि उसने कहा कि मैं अब्राहम, इसहाक और याकूब का खुदा हूँ। क्या खुदा ने था का जिक्र किया? नहीं, बल्कि उसने कहा मैं हूँ।
इससे मुराद है कि खुदा मुर्दों को जिंदा करने की कुदरत रखता है। इस सवाल और जवाब का ताल्लुक पहली तमसील से ये था कि क़यामत होनी है और क़यामत में बरा अपनी दुल्हन लेने भी आएगा, यानी शादी की तकरीब का इनेकाद होना है। इसके बाद फरीसी फिर यीशु से शरीयत के सबसे बड़े हुक्म के बारे में दरियाफ्त करते हैं। तो यीशु कहते हैं कि खुदा से अपने सारे दिल, अपनी सारी जान और अपनी सारी अक्ल से मोहब्बत रख और आपस में भी मोहब्बत रखो। इसी हुक्म को शरीयत की तकमील भी कहा गया है। यानी अगर हम शरीयत का सिर्फ यही हुक्म मान लें तो यही हुक्म हमें शरीयत के किसी हुक्म के खिलाफ नहीं जाने देगा और हम खुदा के हजूर उसके बेटे की शादी में मुकम्मल तैयारी के साथ शामिल हो सकेंगे। आखिर में यीशु एक सवाल करते हैं जो इस बात का हासिल और तमसील का मुकम्मल फ़हम देता है। सवाल ये था कि मसीहा किसका बेटा समझा जाता है? फरीसी जवाब देते हैं कि दाऊद का। लेकिन यीशु कहते हैं कि वो कैसे? क्योंकि दाऊद तो ज़बूर 110 में उसे खुदावंद कहकर मुखातिब करते हैं, लेकिन कोई फरीसी उसको जवाब नहीं देता। लेकिन आज मैं और आप इस सवाल का जवाब जानते हैं। मुकाशफ़ा 22वें बाब उसकी 16वीं आयत में रकम है कि मैं ही शुरू और मैं ही दाऊद की असल हूँ। यानी यीशु में दोनों खासियतें थीं, वो दाऊद की नस्ल से भी है और खुदा का बेटा भी है। हालेलुया, यीशु की तारीफ हो। अजीज़ो, इसी खुदा के बेटे की शादी में हमने शरीक और पूरी खुशी से शामिल होना है। तो आइए आज हम अपने आप को तैयार करें और खुदा से मुकम्मल दिलो जान और अक्ल से मोहब्बत रखें, तभी हम बादशाह की खुशी को अपनी खुशी मानकर तैयारी कर सकेंगे। आज ज़रा सोचिए कि आप किस तौर से तैयार हैं। क्या आप सिर्फ शादी में शरीक होना चाहते हैं? क्योंकि बुलाए तो बहुत गए हैं लेकिन चुनीदा कम हैं। आप आज चुनीदा बनिए। थोड़ी देर के लिए इन तमाम बातों पर ध्यान और ज्ञान कीजिए और मेरी दुआ है कि खुदा में आपका आज का दिन बाबरकत और मुबारक हो। आमीन। सलामत रहिए।